PagarBook mobile application पे स्टाफ को शिफ्ट में असाइन करने के लिए या फिर शिफ्ट क्रिएट करने के लिए सेटिंग्स पे जाए। यहाँ नीचे स्क्रॉल करें शिफ्ट सेटिंग्स पे। यहाँ आपको तीन शिफ्ट मिलेगा, जिसका नाम है फिक्स शिफ्ट, रोटेशनल शिफ्ट और ओपन शिफ्ट। फिक्स शिफ्ट में अगर आपने एक स्टाफ को असाइन किया है और आपका शिफ्ट अगर 10 से 7 बजे तक है तो हमेशा वो स्टाफ 10 A M to 7 P M he report करेगा और उनका कैलकुलेशन आवर्स भी बेस्ड ऑन 9 आवर्स होगा, जो कि 10 बजे से 7 बजे तक है। यहीं पे अगर आप रोटेशनल शिफ्ट क्रिएट करते हैं तो फिर आप रोटेशनल शिफ्ट में मॉर्निंग शिफ्ट या इवनिंग शिफ्ट क्रिएट कर सकते हैं। जैसे कि मॉर्निंग शिफ्ट में अगर एक स्टाफ आता है सुबह 9 बजे से 5 बजे तक, नेक्स्ट डे वो 5 P M to 11 P M तक आ सकता है। इसी बेसिस पे ये रोटेशन चलता रहेगा एज़ पर बिजनेस रिक्वायरमेंट। यहीं पे अगर आप चाहते हैं कि आप स्टाफ को कोई रेस्ट्रिक्टेड our पे आने के लिए नहीं बोले, इंस्टेड अगर आप उनको बोलते हैं कि उनका टोटल वर्किंग आवर्स कंप्लीट होना चाहिए, तो इन that case आप ओपन शिफ्ट में उनको असाइन कर सकते हैं, जहां स्टाफ को ऐड करने के बाद जो गिवन आवर्स है वो स्टाफ के एंड से कंप्लीट होना पड़ेगा। स्टाफ पे असाइन करने के लिए असाइन स्टाफ लिस्ट पे क्लिक करें और स्टाफ को असाइन करें। अगर आप शिफ्ट में कोई भी चेंजेस करना चाहते हैं तो मैनेज पे क्लिक करें और यहाँ पे कोई भी चेंजेस चाहिए तो ऐड करें। अगर आप शिफ्ट में अनपेड ब्रेक ऐड करते हैं तो उससे उनका इफ़ेक्टिव वर्किंग आवर्स रिड्यूस हो जाएगा और जो भी डेली सैलरी है उसी से डिवाइड होगा। जैसे कि 10 से 7 बजे तक का डिफरेंस 9 घंटे का है, लेकिन क्योंकि हमने अनपेड ब्रेक 1 घंटा ऐड किया है तो इफ़ेक्टिव वर्किंग आवर्स 8 घंटे पे लॉक हो गया है अभी, और जो भी उनका सैलरी होगा पर डे बेसिस पे वो अभी 8 आवर्स से डिवाइड होगा इंस्टेड ऑफ 9।